देश का पहला आम चुनाव कैसा था? भारत को आजादी मिली साल 1947 में, लेकिन पहले आम चुनाव हुए साल 1952 में. इस चुनाव पर दुनिया भर की नजरे टिकी थी. सभी के मन में ये सवाल थे कि अभी अभी आजाद हुए इतने पड़े लोकतांत्रिक दिश में, सफलता पुर्वक चुनाव कैसे कराये जाएंगे? लेकिन सभी आशंकाओ को जुठलाते हुए, भारत ने न केवल चुनावों का सफल आयोजन किया, बलकि कई एतहासी कदम दे उठाए. मार्च 1950 में, सुकुमार सेन को देश का पहला मुख्य चुनाव आयुकत नियुकत किया गया था. दो साल बाद 1952 में एक साथ राज्चियों के विधान सभा और लोकसभा चुनाव करवाए गये. इसकी जिम्मिदारी संभाली सुकुमार सेन ने. भारत ने यूनिवर्सल अडल फ्रेंच्चाइज यानि वयस्त मताधिकार के आधार पर आम चुनाव कराने का फैसला किया. यानि 21 साल और उससे अधिक उम्रवाले सभी नागरिकों को वोटिंग के अधिकार थे जबकि तब कई विकसित कहे जाने वाले देशों में महिलाव को वोटिंग का अधिकार नहीं था. सन 1952 के चुनाव में यूं तो सभी पार्टिया जनसभाव के जरिये और घर घर जाकर चुनाव प्रचार कर रही थी, लेकिन कम्यूनिस्ट पार्टी अकेली पार्टी थी जिसको रेडियो पर प्रचार करने का मौका मिला था. वो भी आकाशवानी पर नहीं, बलकि रेडिय चुनाव का पहला वोट 25 अक्तूबर 1951 को हिमाचल प्रदेश में डाला गया था, फिर 1952 फरवरी के अंतिम सब्ताह में मतदान का काम पूरा हुआ. वोटिंग अनेक चरणों में अयोजीत की गई, कुल मिलाकर करीब 4500 सिटों के लिए चुनाव हुआ था, जिसमें 499 सिटे लोक सभागी थी. आम चुनाव में करीब 17 करोड लोगों ने भाग लिया था, जिसमें 85 फीसती लोग लिख पड़ नहीं सकते थे. अशिक्षित वर्ग को वोटिंग में दिक्कत ना हो, इसलिए मतपत्र में मतदाताओ के नाम की आगे चुनाव चिन्न चापा गया था. तो एक सब्ताह के लिए बनी रहती थी. पूरे देश में व्यापक अशिक्षा के बावजूर करीब 45.7 फीसती मतदाताओं ने अपने मतदीकार का इस्तमाल किया था. चुनाव में भाग लेने वाली मुख्य पार्टियों में कॉंग्रेस, सोशलिस्ट पार्टी, भारतिय जनस और कम्यूनिस्ट पार्टी शामिल थी. वही अगर कुल पार्टियों की बात करे तो चुनाव में हिस्सा लेने वाली 14 राश्य पार्टिया थी और 40 क्षेत्रिय पार्टिया. कॉंग्रेस की तरफ से प्रमुक प्रचारों में जवाहरलाल नेहरू थे और लाल भादूर शास किया. वही सोशलिस्ट पार्टि के प्रमुक चहरों में रामो मनोहर लोहिया और जय प्रकाश नारायन का नाम शुमार था, जबकि जनसंग का नितरुत्व शामा प्रसात मुकरजी कर रहे थे. अब अगर चुनावों की परिणाम की बात कर लें, तो कॉंग्रेस को संसदिय चुनाव में कुल 45 फीसती मत मिले, लेकिन उसकी सीटों की संक्या 74 फीसती थी, यानि कुल 364 सीटे पार्टि ने जीती थी. भारतिय कम्यूनिस पार्टि को कुल 16 सीटे मिली, जिसमें से 8 सीटे उसने मदरा से जीती. भारतिय जनसंग ने 49 सीटों पर चुनाव लड़ा, जि में तीन सिटों पर उसे विजय मिली। पारटी के अध्यक्ष शामा प्रसाद मुखर जी कलकत्ता दक्षिन पूर्व से चुनाव चीत कर लोकसभा में पहुचे। पहले ही आम चुनाव में कई दिगजों को हार कामों भी देखना पड़ा। जैसे कि देश के पहले कानून मंत्री डॉक्टर भिमराव अंबेडकर और किसान मजदूर प्रजापार्टी के कद्दावरनेता आचार्य कृपलानी। चुनाव के बाद जवाहर लाल नहिरू के नितरुत्व में कॉंग्रेस की प्रचंड बहुमत वाली सरकार बनी और वो देश के पहले निर्वाचीत प्रधान मंत्री बनी। प्रचंड बनी।